कि यदि will power को ऑगमेंट करना हो तो Why Power को जोड़े। Why Power का मतलब अपने अंदर प्रेरणा भर दे, मोटिवेशन, इंस्पिरेशन। जब व्यक्ति प्रेरित हो जाता है तो सामान्य व्यक्ति भी विशेष परिणाम ले आता।
कितना भी हम ट्राई करें, ये will power की एक लिमिट होती और उस लिमिट के बाद फिर वो will power fail हो जाती। जैसे आप अनुभव करते हैं, अच्छा भाई अब हम ये डाइट खाएंगे, हम पेस्ट्रीज और केक नहीं खाएंगे। पंद्रह दिन तक पालन किया, बीस दिन तक पालन किया, फिर वो will power fail हो गई, फिर खूब सारा खा लिया। यानी व्यक्ति चाहता है पूरा आत्म संयम के साथ चलता चला जाओ, लेकिन एक पॉइंट पर आकर वो गिव वे कर जाती, और जहां गिव वे करती है फिर व्यक्ति कहता है भाई मैं तो will power failure हो गया, मैं तो ऐसा करना चाहता था नहीं कर पाया, ऐसा नहीं करना चाहता था कर दिया, क्या करें। तो अब जब हमने समझा कि will power limited है, इससे परे जाने का कोई उपाय है क्या? परे जाने के लिए हम अब तीसरे सूत्र पर आएंगे। वो क्या है? लॉ ऑफ बिलीफ्स। अब हम Why Power को टैप करेंगे। Why Power माने W H Y, Why Power. जब आप किसी तीव्र कारण से प्रेरित हो जाते हैं तो फिर आपके अंदर ऐसा बल आ जाता है, अपने क्षमता को विकसित कर देते हैं और पहले से बहुत अधिक कर पाते हैं।
यदि will power को ऑगमेंट करना हो तो Why Power को जोड़े। Why Power का मतलब अपने अंदर प्रेरणा भर दे, मोटिवेशन, इंस्पिरेशन। जब व्यक्ति प्रेरित हो जाता है तो सामान्य व्यक्ति भी विशेष परिणाम ले आता।
इसलिए ये प्रेरणा, उत्साह इतना महत्वपूर्ण है। एक विद्यार्थी था, तो कॉलेज की छुट्टियाँ थी। उसने कहा थोड़ा पॉकेट मनी कमाए गर्मी की छुट्टियों में। बगल में जो मॉल था उसने विज्ञापन निकाला कि कुछ नौकरियाँ हैं टेम्परेरी। उसने अपना एप्लीकेशन सबमिट कर दिया। तो शनिवार को मध्यान्ह 12 बजे वहाँ पहुंचकर इंटरव्यू में उपस्थित होने के लिए उसको इनविटेशन मिला। बहुत उत्साहित था। साढ़े ग्यारह बजे जब पहुँचा उसने देखा कि उसके आगे 20 और विद्यार्थी लाइन में बैठे हुए, यानी वो 21वां विद्यार्थी। उसने कहा मुझे तो कोई चांस ही नहीं है, मुझसे पहले तो मैनेजर डिसाइड कर सिलेक्शन कर ही लेंगे। किंतु वो उत्साहित था। तो उसने क्या किया, एक छोटी सी चिट्ठी लिखी एवं लिखकर वेटिंग रूम में जो लेडी क्लर्क बैठी थी उसको दे दिया और कहा, मैडम ये आप कृपया अंदर बैठे हुए मैनेजर को दे दीजिए। महिला बूढ़ी थी, अनुभवी थी। उसने कहा, बेटा तुम्हारी बारी आएगी, तुम स्वयं दे देना। नहीं मैडम, आपको अभी ही देना। बेटा कोई जल्दी की बात नहीं है, वो बिजी है। मैडम आपको अभी देना पड़ेगा, बहुत अति आवश्यक है कि इस चिट्ठी को वो अभी पढ़े। तो लेडी क्लर्क ने कहा, भाई क्या इसके आवाज में अर्जेंसी है। उसने चिट्ठी ली और जाके मैनेजर को दे दी। मैनेजर ने चिट्ठी पढ़ी और मुस्कुराया और नौकरी उसी लड़के को दे दी। अब लड़के ने क्या लिखा चिट्ठी में? उसने लिखा, सर मैं लाइन में प्रतीक्षा करते हुए 21वां बच्चा हूँ, जब तक मुझसे नहीं मिलेंगे कोई निर्णय मत लेना। ये उसका उत्साह था। मैनेजर ने कहा ये ही उत्साही है, जहाँ उत्साह है वहाँ पर सफलता की संभावना बढ़ जाती है।
तो ये उत्साह चाहे संसारी क्षेत्र हो या ईश्वरीय क्षेत्र हो, ये महत्वपूर्ण स्तंभ है। ईश्वरीय क्षेत्र में भी महर्षि पतंजलि ने कहा, मृदु मध्यादि मात्रत्वा ततोपि विशेषः। तीन प्रकार के साधक होते हैं जो ईश्वरीय क्षेत्र में प्रवृत्त होते हैं। मृदु, वो धीरे धीरे चलने वाले, चलो हो गया तो हो गया, नहीं हुआ कोई बात नहीं। और एक मध्य, नहीं नहीं करना तो चाहिए लेकिन ज्यादा कठिन हो रहा है छोड़ो। और एक विशेष, यानी जो पूर्ण उत्साह के साथ संलग्न होते हैं, तो कहते हैं कैसी भी बाधा हो हम उसको पार करके रहेंगे। इसलिए महर्षि पतंजलि फिर अगला सूत्र बना दिए कि तीव्र संवेगनामासन्न। अरे मनुष्यों, ये जो भगवत प्राप्ति का प्रयत्न है पूर्ण उत्साह के साथ करो। जब ऐसा प्रयत्न होगा तो बड़ी से बड़ी बाधा तुमको तुच्छ लगेगी। और यदि उत्साह नहीं होगा तो छोटी सी कठिनाई तुम कहोगे अरे तो बड़ा मुश्किल है साहब, भगवान की माया तो बड़ी बलवान है। अब देखिए, हमने पचासों सत्संग केंद्र स्थापित किए हैं ना विश्व भर में, तो घूमते रहते हैं तो सब प्रकार के लोग साधक प्रयत्न कर रहे हैं। किसी से हम पूछते हैं भाई तुम सत्संग में आना बंद क्यों कर दिए? अरे स्वामी जी बड़ा कठिन है। क्या कठिन है? मैं तो सत्संग में गया था, लेकिन वो दूसरा जो सत्संगी था उसने कहा कि तुम ये रंग का स्वेटर क्यों पहनते हो, तुम्हारे पास कोई टेस्ट नहीं है। हाँ, उसने तो मेरा अपमान कर दिया, मैं कैसे जाऊंगा सत्संग में? हम कहते हैं भाई वाह, इतनी छोटी सी बाधा तुमको पहाड़ के समान लगी और तुमने अपनी ईश्वरीय यात्रा को बंद कर दिया। क्यों? क्योंकि उत्साह नहीं था। और यदि उत्साह होता तुम कहते अरे जो भी हो जाए क्या फर्क पड़ता है। यानी जहां व्यक्ति प्रेरित होता है वो एक छुरी के समान मक्खन को काटता चला जाता। इसीलिए रामकृष्ण परमहंस ने उदाहरण दिया गाय के मेले का। तो उनके समय ट्रैक्टर से खेती नहीं होती थी, तो उस समय बैल का उपयोग किया जाता था। अब कुछ किसान आके बैल को बेचते थे और कुछ आके उसको खरीदते थे। तो जो मेला लगता था वहाँ तमाम बैल बैठे हुए हैं। अब ग्राहक कैसे जाने कि कौन से बैल में उत्साह है, शक्ति का उपयोग करेगा। किसी का शरीर तो बड़ा है लेकिन उत्साह नहीं है, तो कैसे अनुमान लगाएँ, सब बैल तो बैठे हुए हैं। रामकृष्ण परमहंस ने कहा, वो किसान पीछे से जाके बैल के पूंछ में लात मारता था। यदि बैल उठकर खड़ा हो जाए तो किसान एक डिसीजन ले लेता था, इसमें उत्साह है, ये कुछ करके रहेगा। और यदि बैल बैठा रहे, किसान कहता था ये बेकार है, किसी काम का नहीं। तो उनका कहने का अभिप्राय ये था कि साधक को भी उत्साही बनना है। तो ये उत्साह हम अपने जीवन में कैसे जागृत करें? जैसे कोई उत्साहित ही पैदा होता है, कोई निरुत्साहित ही पैदा होता है, ऐसा है क्या? बिल्कुल भी नहीं। अब माता पिता कहते हैं, स्वामी जी हमारे बेटे का में कोई उत्साह नहीं है, पढ़ने में इंटरेस्ट ही नहीं दिखाता। अच्छा, लेकिन क्रिकेट मैच को फॉलो करने में कितना उत्साहित होता। मैनेजर कहता है कि हमारे फैक्ट्री के एम्प्लॉइज बिल्कुल अनमोटिवेटेड हैं, क्या करें? अच्छा, लेकिन जब शाम को पाँच बजे घंटी बजती है, देखो कितने मोटिवेटेड होते हैं बाहर निकलने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि कोई किसी के अंदर वो पोटेंशियल नहीं है उत्साहित होने का। मुझे याद आता है कि एक व्यक्ति फैक्ट्री में काम करता था और पैदल जाता था प्रतिदिन, तो एक घंटा उसको लगता था घर से फैक्ट्री, और इवनिंग शिफ्ट में था, यानी चार बजे से लेके मध्य रात्रि बारह बजे तक। तो बारह बजे वो वापस लौटता था, एक बजे पहुँचता था रात के। अब रास्ते में एक कब्रिस्तान था, लंबा चौड़ा। उसने कहा आज ट्राई करें कब्रिस्तान से निकलने का, तो टाइम बच जाएगा। अब उसने अटेम्प्ट किया, ठीक ठाक निकल गया।
और कोई भूत प्रेत भी नहीं दिखे, कोई प्रेत आत्मा ने उसको पकड़ा भी नहीं। उसने कहा ठीक ठाक है, ऐसी कोई रिस्क की बात नहीं। अब क्योंकि उसका आधा घंटा बच गया तो उसने कहा प्रतिदिन प्रति रात्रि ऐसा ही करेंगे। तो रोज जब 12 बजे वो फैक्ट्री से छूटता था तो पैदल चलने लगता था, कब्रिस्तान से निकलते हुए घर पहुंच जाता था। एक दिन उसको तो पता नहीं था, किंतु एक नया ग्रेव कब्र खोदा गया था, वो खाली था अभी। अब वो चल रहा था, उस दिन बादल छाए हुए थे, ज्यादा प्रकाश नहीं था, वो गया सीधा कब्र में गिरा। अब उसने अनुभव किया, भाई मैं तो यहां गिर गया हूं। निकलने का प्रयत्न किया, वो 7 फुट गहरा था तो अपने को बाहर खींच नहीं पा रहा था। उसने कहा चलो ठीक है, रात को यहां बैठे रहते हैं, अब अगले दिन सुबह वो लाएंगे लाश को गाड़ने के लिए, तो मैं बोलूंगा भाई मुझे निकालो। वो कब्र के दूसरे तरफ जाके बैठा, 15 मिनट निकले, एक शराबी पहुंचा कब्रिस्तान में। अब वैसे ही उसकी बुद्धि नशे में टुन थी, तो चल रहा था जब अचानक फुट नीचे गिरा, तो शराबी का, का नशा उड़ गया। उसको समझ में आ गया मैं तो कब्र में गिरा हूं। अब वो वैसे ही थोड़ा डरा हुआ था, तो उसने कहा कहीं, कहीं से कोई भूत प्रेत न आ जाए, निकलो यहां से। और वो निकलने का प्रयत्न कर रहा था और आधा उसका मन पीछे भी था, कहीं पीछे से कोई भूत ने पकड़ लिया तो क्या होगा। वो ट्राई करता जा रहा था 5 मिनट, और ये दूसरा व्यक्ति इसने देखा था, शराबी ने उसको देखा नहीं था। इसने कहा क्या व्यर्थ प्रयत्न कर रहा। तो पीछे से वो आया, वो ट्राई कर रहा था निकलने के लिए, दूसरा व्यक्ति उसने पीछे से हाथ रखा, उसने कहा मेरे दोस्त तुम यहां से नहीं निकल सकते हो, प्रयत्न करने का कोई लाभ नहीं। अब इसने कहा मुझे कोई हाथ लगा के कह रहा है तुम निकल नहीं सकते, प्रयत्न करने का लाभ नहीं, ये कौन सा भूतों का बाप आ गया। 2 मिनट में कूद के बाहर चला गया।
अचानक उसको प्रेरणा मिल गई निकलने की। तो ये प्रेरित कोई भी व्यक्ति अपने को कर सकता है। कभी-कभी ऐसी भी घटनाएं हुई हैं कि बच्चा खेल रहा था और माँ गाड़ी चला रही थी, ड्राइववे में वो पहिया बच्चे के ऊपर आया तो माँ ने गाड़ी को उठा के और साइड कर दिया, प्रेरणा मिल गई। तो अपने को हम प्रेरित कैसे करें, इसका विज्ञान क्या है?